ओफीडियोफोबिया, ये शब्द का मतलब है snake फोबिया। सांप हजारों लोगों की जान लेता है हर साल, इसलिए नेचुरल है कि इंसान को सांप से डर लगेगा। brazil में 106 एकड़ का एक छोटा सा island है जिसे snake island के नाम से जाना जाता है। ये island भरा हुआ है जहरीले सांपों से। deadliest snake in America ये island पे पाए जाते हैं। पर अच्छी खबर ये है कि ये island मेनलैंड से 20 माइल दूर है, तो ये सांप मेनलैंड पे नहीं आ पाएगा। snake island के बारे में कितने स्कैरी और interesting facts है जो हम आपको ये वीडियो में बताना चाहेंगे। तो welcome to snake island, या फिर आप कह सकते हैं इल्हा द क्वीमा द ग्रैंडे, जो इसका दूसरा नाम है। ये island दूर से बहुत ही ब्यूटीफुल दिखता है। आपको देख के मन होगा कि ये island पे पिकनिक मनाने जाए, पर ये जानने के बाद कि ये island में हर एक कदम पे आपको एक जहरीला सांप मिलेगा, आप इस island को दूर से भी नहीं देखना चाहेंगे। 1909 से ये island पे कोई इंसान नहीं रहा है। इनफैक्ट ब्राजीलियन गवर्नमेंट ने बैन किया है यहाँ कोई इंसान को जाने से। सिर्फ ब्राजीलियन नेवी को साल में एक बार जाना पड़ता है लाइट हाउस को मेंटेन करने। इस island पे इतने सांप है कि आपको हर एक स्क्वायर मीटर पे एक से पांच सांप देखने मिल जाएंगे। कहा जाता है कि 1909 से पहले एक फैमिली रहा करती थी यहाँ पे जो लाइट हाउस को मेंटेन करते थे, पर एक दिन बहुत से सांपों ने एक खुली खिड़की से अंदर आकर पूरे फैमिली को मार डाला। इसी तरह ये island की एक और स्टोरी फेमस है। एक फिशरमैन बनाना तोड़ने के लिए ये island पे आया था, पर जब वो बनाना तोड़ रहा था तब उसके ऊपर एक सांप गिरा और उसको काट लिया। जब तक वो उसके बोट के पास पहुंचता तब तक उसकी मौत हो चुकी थी। ये सब में आपके मन में एक बात तो जरूर आई होगी कि इतने सारे सांप ये island पे आए कैसे। कुछ लोग मानते हैं कि pirates ने ये island पे खजाना छुपाया था और उसको कोई चुरा ना ले तो pirates ने बहुत सारे सांप खुले छोड़ दिए। पर ये स्टोरी एक हॉलीवुड पिक्चर की तरह लगती है, क्योंकि अगर वो लोग ने खजाना रखा भी होता तो ये सांप उनको तो काट ही लेते जब वो वापस खजाना लेने आते। पर सच ये है कि हजारों साल पहले ये brazil के मेनलैंड से कनेक्टेड था, तब सांप यहाँ अपने हिसाब से आते और जाते। पर जब सी लेवल बढ़ गया और ये island मेनलैंड से सेपरेट हुआ तो थोड़े सांप यहाँ पे फंस गए। इनका कोई नेचुरल प्रे नहीं था जो इनका शिकार कर सके, इसलिए इनकी तादाद बढ़ गई और ये इवॉल्व होते गए। कहा जाता है पहले इस island पे दूसरे जानवर भी रहते थे, पर इन जहरीले सांपों की तादाद बढ़ने से एक एक करके सभी दूसरे जानवर का शिकार होने लगा। इस वजह से snake island पे और कोई दूसरे जानवर मौजूद नहीं है। The golden lancehead viper, जिसे one of the deadliest snake in the world कहा जाता है, सिर्फ ये island पे पाए जाते हैं। इनका venom one of the most deadly venom ever recorded कहा जाता है। ये क्लोजली रिलेटेड है मेनलैंड के lancehead viper से, पर the golden lancehead viper ने island के लाइफ को अडेप्ट किया है। इनका शिकार लिमिटेड है इस island पे, तो मेनली इनका शिकार माइग्रेटिंग बर्ड्स ही होते हैं। पर अगर इनका वेनम मेनलैंड के lancehead viper जैसा होता तो ये बर्ड्स इंस्टेंटली मर नहीं सकते। इसमें बर्ड्स को थोड़ा टाइम मिलता है उड़ जाने के लिए, इसलिए the golden lancehead viper को इवॉल्व होना पड़ा ज्यादा डेडली वेनम के साथ। ये वेनम इतना जहरीला है कि एक इंसान को एक घंटे में मार सकता है, तो सोचिए एक छोटे से बर्ड का क्या हाल करेगा।
जी हाँ, आपने सही सोचा, वो छोटा सा बर्ड तुरंत ही मर जाएगा। रिसर्चर्स के मुताबिक यहाँ पे 3000 से 4000 golden lancehead viper है और उन्होंने दूसरे सांपों को तो गिनना चालू भी नहीं किया। पर इस island से हमें बहुत सी अच्छी चीजें भी मिली है, जैसे कि साइंटिस्ट को बहुत ही मदद मिली है इनके वेनम की वजह से। ये island पे पाए गए सांपों के जहर से जानलेवा बीमारियों की दवा बनाई जाती है, जैसे कि हार्ट डिजीज की। इस island में रिसर्चर्स को साल में एक ही बार जाने की परमिशन दी जाती है, पर अगर किसी तरह आपने इस island पे जाने की गवर्नमेंट से परमिशन ले भी ली तो आपको कंपलसरी एक प्रोफेशनल डॉक्टर को साथ लेके जाना होगा। हैरानी की बात तो ये है कि इतने डेंजरस island पे भी लोग इलीगली अपने जान को खतरे में डाल के इस सांपों की स्मगलिंग करते हैं, क्योंकि ये सांप बहुत ही रेयर है। स्मगलर्स इन जहरीले सांपों को पकड़ के ब्लैक मार्केट में बेचते हैं तीस हजार डॉलर में। तो सांप जिसने ये island को अपना घर बना रखा है वो फिर से खतरे में है इंसान की वजह से। तो दोस्तों, आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप ये सांपों के island में जाना चाहोगे या नहीं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ये हमें मोटिवेशन देगा आपके लिए और अच्छी वीडियोस बनाने में।